बिल्ली और चूहू की कहानी एक बार एक बिल्ली थी, वो बहुत ही चालाक और चौकस थी और उसकी इसी चालाकी और चौकसी को देखकर चूहे भी सावधान हो गए थे और अब चूहे बिल्ली के हाथ नहीं आ रहे थे एक समय ऐसा आया कि बिल्ली भूप के मारे तड़पने लगी एक भी चूहा उसके हाथ नहीं आता था क्योंकि वो उसके आहट सुनते ही तेजी से अपने बिल में छुप जाते थे भूप से बचने के लिए बिल्ली योजना बनाने लगी तभी उसके दिमाग में कुछ आया और वो एक टेबल पर उल्टी लेट गई उसने सभी चूहों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि वो मर चुकी है सारे चूहे बिल्ली को ऐसे लेटा हुआ अपने बिल से ही देख रहे थे उन्हें पता था कि बिल्ली बहुत चालाक है इसलिए उन्में से कोई भी चूहा अपने बिल से बाहर नहीं आया लेकिन बिल्ली भी हार मानने वालों में से नहीं थी वो बहुत देर तक उसी टेबल पर उल्टी लेटी रही धीरे धीरे चूहों को लगने लगा कि बिल्ली मर चुकी है वो जशन मनाते हुए अपने बिल से निकलने लगे चूहे जैसे ही बिल्ली की टेबल के पास पहुंचे उसमें उच्छलकर दो चूहे पकर लिए इस तरह बिल्ली ने इस बार तो अपने पेट को भर लिया, लेकिन चुहे अब और भी ज्यादा सतर्ख हो गए दो चुहे खाने के बाद बिल्ली दोबारा भूप से तड़तने लगी, क्योंकि चुहे अब बिल्कुल भी लापर वही नहीं बरतना चाहती थे इस बार पेट भरने के लिए एक बार फिर बिल्ली को योजना बनानी थी, लेकिन इस बार चोटी योजना काम नहीं आने वाली थी, इसलिए बिल्ली ने अब खुद को पूरे आटे से धाक लिया, चुहों ने सोचा कि वह आटा है और उसे खाने के लिए आ गए, लेकिन एक बूरे चुहे ने उन्हें रोक दिया, उसने ध्यान से आटा देखा, तो उसे उसमें बिल्ली का आकार दिखने लगा, तब ही बूरे चुहे ने हल्ला मचाना शुरू किया, उसने कहा, सब अपने बिल्ली चुपी है, बूरे चुहे की बात सुनकर सारे चुहे अपने बिल् कहानी से सीख, बिल्ली और चूहे की कहानी से यह सीख मिलती है कि बुद्धी का इस्तिमाल करके धोखे से बचा जा सकता है